Hello students, in this section we will discuss about pollen pistil interaction. इससे पहले हमने डिस्कस कर लिया था microsporogenesis means formation of male gamete that is pollen grain, and next topic उसके बाद हमने डिस्कस किया था megasporogenesis means formation of female gamete that is embryo sac. उसके बाद हमने डिस्कस किया था pollination process, it means transfer of male gamete from anther to the stigma that is sticky end of pistil. ठीक है, तो पॉलिनेशन प्रोसेस कंप्लीट। उसके बाद अब प्रोसेस क्या होगी, पॉलन और पिस्टिल जब एक दूसरे के साथ कांटेक्ट में आएंगे that process is called pollen pistil interaction. ठीक है, means pollen, pollen pistil interaction. ठीक है, pollen pistil interaction basically depend करता है कंपैटिबिलिटी एंड इनकम्पैटिबिलिटी। अगर कंपैटिबल होगा पॉलन ग्रेन तो स्टिग्मा या वहाँ पे pollen tube का क्या होगा, फॉर्मेशन होगा। अगर वो इनकम्पैटिबल है तो वहाँ पे pollen tube का क्या होगा, फॉर्मेशन नहीं होगा। ठीक है, तो अगर कंपैटिबल है इट मीन्स कंपैटिबिलिटी अगर देखी जाए तो कंपैटिबिलिटी सेम स्पीसीज के जो फ्लावर्स होते हैं उसमें ज़्यादा होगा, मीन्स वहाँ पे जो pollen tube का फॉर्मेशन है चांसेस वहाँ पे ज़्यादा होते हैं। ठीक है, बट हम अब यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं क्रॉस पॉलिनेशन हुआ या सेल्फ पॉलिनेशन हुआ, pollen pistil दोनों एक दूसरे के कॉन्टैक्ट में आए, तो कॉन्टैक्ट में आने के बाद वो इवेंट क्या होगा। ठीक है, तो सिंपली अगर हमने इससे पहले अगर हम देखें थोड़ा सा, तो हमने डिस्कस किया था एंथर था, एंथर पे माइक्रोस्पोरोजेनेसिस प्रोसेस हुआ, इसका डेहिसेंस हुआ, यहाँ से रिलीज हुए पॉलन ग्रेन और ये पॉलन ग्रेन आके कहाँ पे ट्रांसफ़र हो गए, that is sticky end of pistil. ठीक है, तो पिस्टिल के अगर हम पार्ट्स को देखें तो स्टिकी एंड पार्ट कौन सा होगा, stigma, stigma, solid part, style, and this part is called ovary. ठीक है, तो मेनली ये थ्री पार्ट्स हैं, इन थ्री पार्ट्स मिलके फॉर्म करते हैं पिस्टिल या कार्पल और गाइनोशियम। ठीक है, अगर हम यहाँ पे देखें तो पॉलिनेशन प्रोसेस हुआ, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं पॉलिनेशन। पॉलिनेशन प्रोसेस के थ्रू मेल गैमेट ट्रांसफर हुआ स्टिकी एंड तक। अब यहाँ पे क्या होगा, pollen tube का फॉर्मेशन होना स्टार्ट होगा। जो पॉलन ग्रेन यहाँ पे क्या करेगा, pollen tube को फॉर्म करेगा, उस pollen tube को हम बोलते हैं जर्मिनेटिंग, जर्मिनेटिंग pollen, germinating pollen grain, ठीक है। अब यहाँ पे जो पॉलन ग्रेन का फॉर्मेशन हो रहा है उसके लिए बेसिकली यहाँ पे क्या होगा, अब यहाँ पे हमने बोला स्टाइल क्या है, सॉलिड पार्ट है। सॉलिड चीज़ में किसी ट्यूब की एंट्री होना पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो जनरली यहाँ पे जो क्या होगा, स्टाइल पार्ट है, स्टिग्मा और स्टाइल पार्ट यहाँ पे क्या सिक्रीट होगा, एक एंजाइम सिक्रीट होगा। उस एंजाइम को हम बोलते हैं पेक्टिनेज। पेक्टिनेज, नेज लगा तो एंजाइम, पेक्टिनेज एंजाइम सिक्रीट होगा और ये pectinase enzyme plus several hydrolysing enzymes, बहुत सारे हाइड्रोलाइजिंग एंजाइम्स भी सिक्रीट होंगे और मेन पेक्टिनेज सिक्रीट होगा। कौन सिक्रीट करेगा, स्टाइल सिक्रीट करेगा। सिक्रीशन होने के बाद ये यहाँ पे क्या होगा, अलाउ करेगा किसको, pollen tube के जर्मिनेशन को। अब पॉलन ग्रेन हमने मेक सॉरी माइक्रोस्पोरोजेनेसिस प्रोसेस पढ़ा था, जो पॉलन ग्रेन होगा डस्टी होगा और वो क्या होगा, पूरा कंप्लीटली डिहाइड्रेटेड होगा। It means उसमें वाटर और न्यूट्रिएंट्स कंटेंट क्या होगा, बहुत कम होगा। तो उसके लिए क्या होगा, जो यहाँ पे जब इसके साथ ऐड कर होगा तो ऐड होते ही ये यहाँ से क्या करेगा, एब्जॉर्ब करेगा वाटर प्लस न्यूट्रिशन। वाटर और न्यूट्रिशन को एब्जॉर्ब करते ही अब जो पॉलन ग्रेन था, अगर हम पॉलन ग्रेन के स्ट्रक्चर को देखें तो पॉलन ग्रेन दो लेयर था इसका, outer side exine and inner side intine layer, ठीक है। तो एक्साइन और इंटाइन, अब यहाँ से इन लोगों ने क्या किया, वाटर और न्यूट्रिशन को गेन किया। न्यूट्रिशन को गेन करने के बाद जो इसका इंटाइन लेयर होगा, ठीक है, अब यहाँ पे पॉइंट याद रखना है, सिर्फ इंटाइन लेयर ही pollen tube में प्रेजेंट होगा। मीन्स यहाँ से जो हमने pollen tube फॉर्म किया, ये पूरे कौन सी लेयर होगी इसकी, इंटाइन लेयर होगी। इंटाइन लेयर आगे ग्रो करेगा और इंटाइन लेयर कंटिन्यूअस ग्रो करता है, इसलिए इंटाइन लेयर को कंटिन्यूअस लेयर भी बोलते हैं, ठीक है। तो कंटिन्यूअस लेयर का फॉर्मेशन हुआ और इससे पहले हमने यहाँ पे ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे क्या था, वेजिटेटिव सेल, और यहाँ पे क्या था, जनरेटिव सेल। इसके पास एक सेल न्यूक्लियर, इसके पास दो न्यूक्लियर, ठीक है। ये मैच्योर पॉलन ग्रेन था। तो यहाँ पे क्या होगा, जब pollen tube का फॉर्मेशन होगा तो उससे पहले यहाँ पे ये जो जनरेटिव सेल था ये डिवाइड करके फॉर्म कर लेगा two nuclei, means two sperm nuclei और टू जर्म न्यूक्लियाई बोल सकते हैं इसको, ठीक है। जनरेटिव सेल से दो न्यूक्लियाई फॉर्म हो जाएंगे, ठीक है। जैसे ही pollen tube का फॉर्मेशन होगा ये ट्यूब कंटिन्यूअसली डाउन साइड आता जाएगा और कंटिन्यूअसली डाउन साइड आएगा कौन से प्रोसेस के through, that is chemiotropism. Chemotropism process के थ्रू जहाँ पे केमिकल होगा उस साइड पे pollen tube का कंटिन्यूअसली फॉर्म मूवमेंट होता जाएगा। और यहाँ से क्या होगा, जो गैमेट्स थे, मीन्स यहाँ पे अगर आप गैमेट देख सकते हो तो यहाँ पे दो मेल गैमेट हैं ठीक है, that is generative cells के दो न्यूक्लियस और एक न्यूक्लियस किसका है, जनरेटिव सेल का। तो ये तीनों न्यूक-, जो न्यूक्लियाई हैं, ये तीनों न्यूक्लियाई कंटिन्यू इस pollen tube के थ्रू आएंगे और एंटर करेंगे कहाँ पे, female reproductive part that is embryo sac, या आप बोल सकते हो जो ओवरी है, इस ओवरी के अंदर क्या प्रेजेंट होगा यहाँ पे, chamber of ovary, chamber of ovary. Ovary chamber के अंदर क्या प्रेजेंट होगा, ओव्यूल। ये स्ट्रक्चर है ओव्यूल का, ठीक है। ओव्यूल के अंदर अगर हम देखें तो ये क्या है, इसके इंटेगुमेंट्स हैं, इंटेगुमेंट्स। इसके अंदर एम्ब्रायोसैक, एम्ब्रायोसैक, इस एंड को हम बोलते हैं चलाजा एंड, चलाजा एंड और चलाजा रीजन। इसके अंदर यहाँ पे जो सेल इनसाइड जो टू न्यूक्लियस वाला सेल प्रेजेंट है उस सेल को हम बोलते हैं central cell, central cell bearing two polar nuclei. इसके पास दो पोलर न्यूक्लियाई प्रेजेंट होगा। यहाँ पे जो थ्री सेल्स प्रेजेंट्स होंगे इसको हम बोलते हैं एंटीपोडल सेल, एंटीपोडल सेल्स, ठीक है। अब यहाँ पे देखो क्या प्रेजेंट है, एक एग सेल प्रेजेंट है, एग सेल, और दो प्रेजेंट होंगे यहाँ पे क्या, सिनर्जिड सेल। अब मैं यहाँ से एंथर को इरेज कर दे रहा हूँ। यहाँ पे प्रेजेंट होगा सिनर्जिड सेल, सिनर्जिड सेल्स, दो सेल्स प्रेजेंट है। ये क्या फॉर्मेशन हुआ, pollen tube, pollen tube का फॉर्मेशन हुआ, ठीक है। Pollen tube का फॉर्मेशन कैसे हुआ, हाइड्रोलाइजिंग एंजाइम पेक्टिनेज सिक्रीट हुआ और यहाँ पे pollen tube का फॉर्मेशन हुआ। जो मेल जनरेटिव न्यूक्लियाई थे वो दोनों और वेजिटेटिव न्यूक्लियाई मूव करते हुए, तीनों न्यूक्लियाई मूव करते हुए pollen tube के थ्रू एंटर करेंगे कहाँ पे, ओव्यूल में, ठीक है। अब यहाँ पे जो ओव्यूल होगा, ओव्यूल के अंदर क्या प्रेजेंट होगा, एम्ब्रायोसैक। यहाँ पे हमने स्ट्रक्चर बनाया हुआ है, ये स्ट्रक्चर है एम्ब्रायो, एम्ब्रायोसैक का, ठीक है। तो पूरे मूवमेंट को हम यहाँ देखेंगे कि इसके अंदर मूवमेंट एंटर करने के बाद प्रोसेस क्या होती है, ठीक है। तो अब यहाँ पे एंट्री हुई तो एंट्री की एक पॉइंट हम देख लेते हैं कि जो pollen tube एंटर कर रहा है एम्ब्रायोसैक में, ये कहाँ कहाँ से एंटर कर सकता है, ओव्यूल में, ठीक है। तो थ्री रीजन से ये क्या कर सकता है, एंटर कर सकता है। अगर वो चलाजा, चलाजा रीजन से एंटर करता है तो उसको हम बोलते हैं चलाजोगैमी। अगर वो क्या करेगा, इंटेगुमेंट रीजन से अगर एंटर करता है तो उसको हम बोलते हैं मीजोगैमी, मीजोगैमी। अगर वो माइक्रोपाइल रीजन से pollen tube एंटर करता है तो उसको हम बोलते हैं पोरोगैमी, ठीक है, means pollen tube entry three places से हो सकता है, चलाजा रीजन से हो सकता है, मीजोगैमी या इंटेगुमेंट रीजन से हो सकता है, या पोरोगैमी रीजन से होगा। बट सिर्फ यहाँ से pollen tube एंटर करेगा, जो मेल न्यूक्लियाई या जो pollen tube embryo sac के अंदर एंटर करेगा वो ऑलवेज एंटर करेगा कहाँ से, जहाँ पे प्रेजेंट होगा सिनर्जिड सेल्स और फिलीफॉर्म एपरेटस, सिनर्जिड सेल्स। ठीक है, जहाँ पे सिनर्जिड सेल्स होगा और यहाँ पे क्या है, ये एक्सेल है, एक्सेल पोलर न्यूक्लियाई और central cell, central cell, antipodal cell, antipodal cells, funicle, hilum. ठीक है, ये इसका क्या है, माइक्रोपाइल रीजन है। अगर माइक्रोपाइल रीजन से एंट्री होगी तो इसको हम बोलते हैं पोरोगैमी। अगर इंटेगुमेंट रीजन से एंट्री होगी तो उसको हम बोलेंगे मीजोगैमी। चलाजा रीजन से एंट्री होगी तो चलाजोगैमी। ठीक है, अब कहीं से भी वो एंटर हुआ हो बट एंट्री ऑलवेज कहाँ से होगी, अब हम इसी एम्ब्रायोसेक को देख रहे हैं जो यहाँ पे है। ठीक है, तो एंट्री ऑलवेज कहाँ से होगी, जहाँ पे सिनर्जिड सेल और एग सेल प्रेजेंट होगा। तो यहाँ पे सिनर्जिड सेल्स, ये क्या है, सिनर्जिड सेल है, सिनर्जिड सेल, ये क्या है, एग सेल, ये एग सेल है। ठीक है, तो यहाँ से pollen tube आया और pollen tube यहाँ से कहाँ पे, ये क्या प्रेजेंट है, फिलीफॉर्म एपरेटस, फिलीफॉर्म एपरेटस। ठीक है, फिलीफॉर्म एपरेटस और जो सिनर्जिड सेल्स हैं ये बेसिकली क्या करते हैं, जो pollen tube जहां से एंटर करेगा उस pollen tube को ये गाइड प्रोवाइड करते हैं, मींस डायरेक्शन प्रोवाइड कराते हैं कि pollen tube को कहां से एंट्री करनी है। तो फिलीफॉर्म एपरेटस यहाँ प्रेजेंट है, सिनर्जिड यहाँ प्रेजेंट है। तो जैसे ही यहाँ पे pollen tube एंटर करेगा तो यहाँ पे जो सिनर्जिड सेल्स और फिलीफॉर्म एपरेटस हैं ये डिजनरेट होना स्टार्ट करेंगे, ये भी डिजनरेट हो जाएंगे। और जो यहाँ पे एंटीपोडल सेल है, एंटीपोडल सेल, ये एंटीपोडल सेल भी डिजनरेट हो जाएगा, सिनर्जिड सेल डिजनरेट हो जाएगा, फिलीफॉर्म एपरेटस डिजनरेट हो जाएगा। और जो यहाँ से pollen tube एंटर करा हुआ है, ये pollen tube अंदर जाने के बाद इसका जो मेल न्यूक्लियाई है, एक मेल न्यूक्लियाई इस एग सेल के साथ, सपोज ये अगर मेल न्यूक्लियाई है तो ये इस एग सेल के साथ फ्यूज हो जाएगा और फ्यूज करके ये फॉर्म कर देगा जाइगोट को।
ठीक है, सिंगल जाइगोट फॉर्मेशन करेगा। तो इस सिंपल जो फ-, fertilization प्रोसेस हुई, इस फ-, fertilization को हम बोलते हैं ट्रू fertilization और ट्रू सिनगैमी प्रोसेस, जिसमें क्या हुआ, एक मेल न्यूक्लियाई और एक जो इसका एग सेल था, मेल न्यूक्लियस और फीमेल न्यूक्लियस दोनों का क्या हुआ, फ्यूजन हुआ और यहाँ पे डिप्लॉइड जाइगोट का फॉर्मेशन हो गया बाय the simple fertilization और ट्रू fertilization और we can say syngamy process. अब दूसरा न्यूक्लियाई यहाँ से क्या होगा, न्यूक्लियाई और भी है, ये न्यूक्लियाई यहाँ से और एंटर करेंगे और एक आके यहाँ पे फ्यूज कर जाएगा किसके साथ, सेंट्रल सेल के साथ। सेंट्रल सेल के पास आप देखो ऑलरेडी टू न्यूक्लियस प्रेजेंट है, वन न्यूक्लियस और आया तो यहाँ पे क्या फॉर्मेशन हो जाएगा, three N, it means triploid cell का फॉर्मेशन हो जाएगा। और जो ट्रिप्लॉइड सेल फॉर्मेशन होगा उसको हम बोलते हैं प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस पेन, ठीक है। ये बाद में फॉर्म कर देगा प्राइमरी एंडोस्पर्म सेल, ठीक है, और ये इसके बाद फॉर्म कर देगा एंडोस्पर्म को, एंडोस्पर्म, ठीक है, एंडोस्पर्म का फॉर्मेशन हो जाएगा। और यहाँ से किसका फॉर्मेशन हुआ, जाइगोट का फॉर्मेशन, एंटीपोडल सेल यहाँ से क्या हो गया, रिलीज हो गए। तो यहाँ पे क्या होगा, मीन्स डिजनरेट हो गए। यहाँ पे एंडोस्पर्म पेन का फॉर्मेशन हुआ, पीईसी का फॉर्मेशन हुआ, एंडोस्पर्म का फॉर्मेशन हुआ, यहाँ से जाइगोट का फॉर्मेशन। जब यहाँ पे एंडोस्पर्म का फॉर्मेशन हो जाएगा तो जाइगोट यहाँ से क्या करेगा, न्यूट्रिएंट्स गेन करेगा, और जाइगोट उसके बाद क्या करेगा, फर्दर जो उसके डेवलपमेंट स्टेजेस हैं, that process is called embryogenesis of, uh, zygote, ठीक है। जो एम्ब्रियोनिक स्टेजेस होंगे that all events are known as post fertilization event. तो पोस्ट fertilization इवेंट इसके बाद होगा जब यहाँ पे जाइगोट का fertilization हो गया, यहाँ पे एंडोस्पर्म का फॉर्मेशन हो गया, एंडोस्पर्म न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड कराएगा किसको, यहाँ पे जो जाइगोट है उसको न्यूट्रिएंट्स गेन किया इसने। अब जाइगोट उसके बाद डिवाइड करके cell one cell two cell, उसके बाद बहुत सारे सेल, फिर एक एम्ब्रायो का फॉर्मेशन करेगा, ठीक है, by the process of embryogenesis. और यहाँ पे आप देख रहे हो कि यहाँ पे एंट्री डिस्कस किया हुआ है हमने, यहाँ पे pollen tube का फॉर्मेशन कैसे होगा, pollen tube कैसे आएगा, यहाँ पे कौन किसको फर्टिलाइज, fertilization करेगा। तो यहाँ पे आप सिंपल fertilization देख रहे हो, एक बार fertilization किसका हो रहा है, मेल न्यूक्लियर और फीमेल न्यूक्लियाई का fertilization हो रहा है, ठीक है। तो फॉर्मेशन हो रहा है जाइगोट में सिंगल एक बार fertilization, दूसरी बार fertilization यहाँ पे सेंट्रल सेल और you can say two polar nuclei के साथ एक न्यूक्लियाई का यहाँ पे fertilization हो रहा है, means three triple, triple fusion भी बोलते हैं इसको, ठीक है। तो टू टाइम यहाँ पे fertilization हो रहा है, तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं double fertilization. और double fertilization को सबसे पहले जो एक्सप्लेन किया था that is नवाश्चिन। नवाश्चिन ने इसको एक्सप्लेन किया था 1898 में, ठीक है। नाइन, 1898 में नवाश्चिन ने एक्सप्लेन किया था कि कैसे double fertilization एंजियोस्पर्म का एक स्पेसिफिक कैरेक्टर है कि उसमें double fertilization कैसे होता है, ठीक है। तो यहाँ पे fertilization प्रोसेस देखा हमने, pollen tube pollen pistil interaction देखा हमने, ठीक है। Pollen tube कहाँ से एंट्री करेगा, एज वेल एज एक प्रोसेस और भी होते हैं यहाँ पे artificial hybridization. उस artificial hybridization के टू टाइप्स होते हैं, एक होगा उसका वेजिट, एक होगा उसका इमास्कुलेशन, दूसरा क्या होगा उसका बैगिंग। इमास्कुलेशन सिंपल प्रोसेस है, कोई ज़्यादा डिफिकल्टीज प्रोसेस नहीं है। जैसे हमें क्या करना है कि जिस कोई स्पीसीज कंटिन्यूसली वहाँ पे इनब्रीडिंग डिप्रेशन हो रहा है तो वहाँ के जो इनब्रीडिंग डिप्रेशन है उसको हमें कम करना है। इट मीन्स वहाँ पे आर्टिफिशियली या जो हमारे डिज़ायर कैरेक्टर है या हम क्रॉप को इंप्रूवमेंट करना चाहते हैं तो स्पेसिफिक या कोई हाइब्रिड वैरायटी फॉर्म करना चाहते हैं तो वहाँ पे हम क्या करेंगे, जो यहाँ पे जो उनका खुद का fertilization होना था, सेल्फ fertilization होना था, उस fertilization को हम प्रिवेंट करेंगे और उसको हम बोलते हैं artificial hybridization. मीन्स हम अपने थ्रू fertilization कराएंगे। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक प्रोसेस यूज करते हैं हम, दैट इज इमास्कुलेशन। इमास्कुलेशन में सिंपली जो फ्लावर का बड कंडीशन होगा, उस बड कंडीशन में अगर हम एंथर को रिमूव कर देते हैं तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं emasculation. It mean simply removal of anther from immature before mature of flower, removal of anther is called emasculation process. ठीक है, तो इमास्कुलेशन प्रोसेस में एंथर को हटा दिया तो मेल गैमेट और फीमेल गैमेट में फ्यूजन पॉसिबल नहीं हो पाएगा। ठीक है, सेकंड प्रोसेस यहाँ पे हम और यूज करते हैं, that is bagging. Bagging process में हम क्या करेंगे, जो हमारा पिस्टिल है, जैसे हम यहाँ पे देखो पिस्टिल ऑलरेडी बना हुआ है, स्टिकी का यहाँ पे एंड बना हुआ है। अगर हमने यहाँ पे pollen tube का फॉर्मेशन दिखा है, अगर हम यहाँ पे क्या कर दें, बटर, बटर पेपर लगा दें, अगर हम यहाँ पे बटर पेपर और पॉलीथीन, ठीक है, पॉलीथीन या बटर पेपर, सिंपली हमें उसको क्या करना है, कवर करना है। अगर पॉलीथीन और बटर पेपर अगर हम इसके ऊपर लगा देते हैं तो क्या होगा, यहाँ पे जो इसका एंड है, स्टिकी एंड है, उसके ऊपर एक लेयर फॉर्म हो जाएगी और pollen tube अगर आके उसके ऊपर गिर रहा है तो वो वहाँ पे कभी भी इंटरेक्शन नहीं कर पाएगा। इंटरेक्शन नहीं करेगा, it means pollen tube का फॉर्मेशन नहीं होगा, तो जो fertilization होना था फीमेल गैमेट का, वो fertilization यहाँ पे नहीं हो पाएगा। ठीक है, तो इसके लिए हम क्या करते हैं, जब हमें अपना डिजायरेबल जो पॉलन है उसके साथ अगर फ्यूज कराना होता है तो हम उस बटर पेपर को या पॉलीथीन को हम रिमूव करते हैं। ठीक है, रिमूव किया, उसके बाद डिजायरेबल जो हमारा pollen tube है, सॉरी पॉलन है, उस पॉलन की हम डस्टिंग उसके ऊपर स्टिग्मा के ऊपर डाल देते हैं। जब वो इसके ऊपर स्टिग्मा के ऊपर हमने डाला, उसके बाद हम क्या करते हैं, उसको कवर कर देते हैं। ठीक है, ताकि दूसरे स्पीसीज का पॉलन ग्रेन उसके ऊपर आके पॉलिनेट ना हो जाए। हमने कवर कर दिया, उसके बाद उसको तब तक कवर रखते हैं जब तक उसमें फ्रूट का फॉर्मेशन ना हो जाए। और फ्रूट का फॉर्मेशन कब होगा, जब ओवरी यहाँ पे क्या करेगा, ये ओवरी पार्टी फ्रूट का फॉर्मेशन करेगा, तब जब इसके अंदर सीड फॉर्म होना स्टार्ट होगा, क्योंकि एंजियोस्पर्मिक कंडीशन है तो सीड इनसाइड द फ्रूट होगा, तो फ्रूट का फॉर्मेशन होना, फ्रूट के अंदर जो सीड है इसका फॉर्मेशन होना भी जरूरी है। ठीक है, तो इस टाइप से हम आर्टिफिशियली हाइब्रिडाइज कराते हैं। मीन्स हम अपने डिजायरेबल कैरेक्टर वाले जो प्लांट्स होते हैं उसको हम, या जो सीड्स होते हैं उसको हम फॉर्म कर सकते हैं। ठीक है, तो सिंपल सारे प्रोसेस थे यहाँ पे pollen tube फॉर्मेशन। ठीक है, Interaction, entry of pollen tube, ठीक है। और यहाँ पे जो ओव्यूल है, इस ओव्यूल के सारे पार्ट्स, ओव्यूल में कहाँ कहाँ से एंट्री करेगा pollen tube, क्या fertilization करेगा, मीन्स सिंपली हमने यहाँ पे डिस्कस किया double fertilization. और बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है double fertilization, ठीक है, pollen pistil interaction. यहाँ पे पूरे डायग्राम के साथ पूछा जाता है कि इसको आप एक्सप्लेन करो, और, अ, बेसिकली जो ये क्वेश्चन आता है थ्री मार्क्स और फाइव मार्क्स में इसके आने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। जो बेसिक की पॉइंट्स हैं हमने उसको यहाँ पे डिस्कस किया हुआ है। I hope ये सारे कंडीशंस आपको समझ में आई होगी। अगर इससे रिलेटेड कोई भी डाउट अगर आपको होता है तो आप कमेंट सेक्शन पे कमेंट कर सकते हैं।